हेलो गाइस दोस्तों, आज हम जानेंगे गेहूं के पौधे के रस के बारे में। गेहूं का ज्वार अर्थात गेहूं के छोटे छोटे पौधे की हरी हरी पत्ती, जिसमें है शुद्ध रक्त बनाने की अद्भुत शक्ति, तभी तो इन ज्वारों का रस को ग्रीन Blood कहा जाता है। इसे ग्रीन Blood कहने का यह एक कारण है कि रासायनिक संरचना पर ध्यान आकर्षण किया जाए तो गेहूँ के ज्वार ज्वारे के रस और मानव रुधिर दोनों का ही पीएच फैक्टर seven point seven point four ही है, जिसके कारण इसके रस का सेवन करने से इसका रक्त में अभिशोषण शीघ्र हो जाता है, जिससे रक्त अल्पता यानी एनीमिया और पीलिया जॉन्डिस रोगों रोगी के लिए यह ईश्वर प्रदत्त अमृत हो जाता है। गेहूं के ज्वारों के रस का नियमित सेवन और नाड़ी शोधन प्राणायाम से मानव शरीर के समस्त नाड़ी का शोधन होकर मनुष्य समस्त प्रकार के रक्त विकारों से मुक्त हो जाता है। गेहूं के ज्वारों में पर्याप्त मात्रा में क्लोरोफिल पाया जाता है, जो तेजी से रक्त बन बनाता है, इसलिए तो इसे प्राकृतिक परमाणु की संज्ञा भी दी गई है। गेहूं के पत्तियों के रस में विटामिन बी सी और ई प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसा ही जड़ी बूटी और प्राकृतिक नुस्खे हम आप लोग के लिए लाते हैं। गेहूं के घास के सेवन से कुष्ठ और यानी एसिडिटी, गठिया, भगंदर, मधुमेह, बवासीर, खांसी, दामा, नेत्र रोग, म्यूकस, उच्च रक्तचाप, वायु विकार इत्यादि में भी अप्रत्याशित लाभ होता है। इसके रस के सेवन से अपार शारीरिक शक्ति की वृद्धि होती है तथा मूत्राशय की पथरी के लिए भी तो यह रामबाण है। गेहूं के ज्वारों से रस निकालते समय यह ध्यान रखें कि पत्तियों में से जड़ वाला सफ़ेद हिस्सा काट कर फेंक दे, केवल हरे हिस्से का ही रस सेवन कर लेना ही विशेष लाभकारी होता है। रस निकालने के पहले ज्वारों को धो भी लेना चाहिए। यह ध्यान रखें कि जिस ज्वारों से रस निकाला जाए उसकी ऊंचाई अधिकतम पाँच से छः इंच ही होने चाहिए। दोस्तों, ये है गेहूं के रस के फ़ायदे के बारे में। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपको दोस्तों गेहूं में विटामिन ई, विटामिन सी और और भी बहुत सी प्रचुर मात्रा में आयरन पाया जाता है, जो आपके शरीर को शुद्ध करता है और आपका हर बीमारी से लड़ने में सहायक करता है। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें। Thanks for watching.